नमस्कार मैं लक्ति शर्मा आप सभी का हार्दी के बनंदन करता हूं तो जैसा कि आज का शीरशक कि हमारी जो बहन प्रियंका रेड़ी कि मैंने तीन दिन पहले जो वीडियो डाली थी तो उसमें बताया था कि क्या होना चाहिए रेपिष्ट के साथ लेकिन कहीना कहीं जो हम स इसकल से घंटी हो जाती है कि और वो ही हमारी ब putting हो गई क्या गलती हुई कLO contradit हौत तो उस चीज के बारे में हम डिस्कॉस करना चाहेंगे हम आपस में परिवार हैं मैं अगर आपको मेरी बात फोड़ी से भी अच्शी लगे तो फूनि उसको शेर भी करना है और उसको हम पूर्जाती है तब अटर दले कोई असी खास बात होती नहीं खास एंधेरा ये कुछ ऐसा है तो हम मानते हैं कि 벌써 एक्राइब लेकिन टोल टेक्स पे डरना, सहमना और किसी अंजान व्यक्ति से किसी ने हेल्प का कहा और हमने उस पर विश्वास कर लिया तो सबसे पहली गलती अंजान व्यक्ति पे विश्वास कर लिया उसमें भी कोई खास गलती नहीं है क्यों गलती नहीं है? क्योंकि जो मारी बेहन थी प्रियंका रेडी उनकी एस 27 और जो स्कूर्टी को पेंचर लगवाने के लिए उनकी मदद का जिसने जांसा दिया कि मैं आपकी मदद करता हूँ और मैं आपकी स्कूर्टी के पेंचर लगवा दूँगा उसकी एस 14-15 एर हर कोई बैकावे में आ सकता है हर कोई बैकावे में आ सकता है मैं भी आ सकता हूँ आप भी आ सकते हैं कि यार ये इस डिफरेंसी पो होता है बच्चों के पराबर है उसके लेकिन शैतान और बुराई उनकी कोई उमर नहीं होती कोई सीमा नहीं होती ना शैतानी की कोई सीमा ना बूराई की कोई सीमा वो पहले ही गात लगाए बैठे थी तो सबसे बड़ी एक गलती होई कि अंजान व्यक्ति पे विश्वास हो गया और विश्वास किया तो हम सभी हमारे पूरे देश को उस पर बड़ा दुख है कि जो हुआ तो मैं अपने मातार भेहनों से यह गुजारिश करूँगा कि कभी भी किसी अंजान व्यक्ति पे विश्वास ना करें चाहे कितनी भी कोई समस्या है उसको अपने तरीके से अपने सगे सम्मंदियों से अपने इसदरों से हल करने का प्रयास करें अंजान मेक्ति आज के इस कलियुग में अंजान पे विश्वास करना सबसे बड़ी मुर्खता है तो उस अंजान पे विश्वास जो किया तो अपने घरवालों को भूल गए उन वो घरवाले कह रहे थे कि हम आ जाते हैं लेकिन उन्हें का नहीं नहीं मुझे मदद का उफर हुआ है यहां मेरे को ठीक लग रहा है थोड़ा सा और बाद में उसका जब फोन बंद हुआ तो आगे शब्द नहीं है कहने के लिए तो मैं यहीं कहने चाहूंगा कि अंजान पर विश्वास मत करें यह सबसे बड़ी जो गलती थी और वो हमारी कोई भी माता या कोई भी भाई कोई भी बहन ना करें क्योंकि एसा दर्दनाक दृष्षय और पूरे देश के किसी nागरीक में नहीं है तो मैं आप सभी से विदा लें लेना चाहूंगा इसी के साथ ही और अगर आपको मेरी थोड़ा सा व्यूज अच्छा लगे तो इस चैनल को और आगे भेजंजें subscribe को करें और शीर भी करें धन्यवाद